पतरस की दूसरी पत्री अध्याय एक शामौन पतरस की ओर से जो येशु मसीह का दास और प्रेरित है उन लोगों के नाम जिन्होंने हमारे परमेश्वर और उद्धार करता येशु मसीह की धार्मिक्ता से हमारा साब बहुमुल्य विश्वास प्राप्त किया है परमेश्वर के और हमारे प्रभु येशु की पहचान के द्वारा अनुग्रह और शान्ती तुम्में बहुतायत से बढ़ती जाए क्योंकि उसकी इश्वर्य सामर्थ ने सब कुछ जो जीवन और भक्ती से संबंध रगता है हमें उसी की पहचान के द्वारा दिया है जिसने हमें अपनी ही महिमा और सद्गुन के अनुसार बुलाया है जिनके द्वारा उसने हमें बहु मुल्ले और बहुती बड़ी प्रतिग्याइं दी है ताके इनके द्वारा तुम उस सबाहट से छूट कर जो संसार में बुरी अभिलाशाओं से होती है इश्वर्य स्वभाव के सहबागी हो जाओ और इसी कारण तुम सब प्रकार का यत्न करके अपने विश्वास पर सद्गुन और सद्गुन पर समझ और समझ पर सैयम और सैयम पर धीरज और धीरज पर भक्ती और भक्ती पर भाईचारे की प्रिती और भाईचारे की प्रिती पर प्रेम बढ़ाते जाओ क्योंकि यदि ये बातें तुम में वर्तमान रहें और बढ़ती जाएं तो तुम्हें हमारे प्रभु येशु मसीह के पहचानने में निकम्मे और निश्फल ना होने देंगी जिसमें ये बातें नहीं वो अंधा है और धुन्दला देखता है और अपने पूर्व कालीन पापों से धुल कर शुद्ध होने को भूल बैठा है इस कारण है भाईयो अपने बुलाए जाने और चुनलिये जाने को सिध्ध करने का भली भाती यत्न करते जाओ क्योंकि यदि ऐसा करोगे तो कभी भी ठोकर ना खाओगे वरन इस रीती से तुम हमारे प्रभु और उधार करता येशु मसी के अनंत राज्य में बड़े आदर के साथ प्रवेश करने पाओगे इसलिए यद्यपी तुम ये बातें जानते हो और जो सत्ते वचन तुम्हें मिला है उसमें बने रहते हो तो भी मैं तुम्हें इन बातों की सुध दिलाने को सरवदा तयार रहूँगा और मैं ये अपने लिए उचित समझता हूँ जब तक मैं इस डेरे में हूँ तब तक तुम्हें सुध दिला दिला कर उभारता रहूँ तुम्हें ये जानता हूँ कि मसीह के बचन के अनुसार मेरे डेरे के गिराय जाने का समय शीगर आने वाला है इसलिए मैं ऐसा यतन करूँगा कि मेरे पूच करने के बाद तुम इन सब बातों को सरवदा स्मरोड कर सको क्योंकि जब हमने तुम्हें अपने प्रभु येश्यो मसी के सामर्थ का और आगमन का समचार दिया तो वो चतुराई से गड़ी हुई कहानियों का अनुकरण नहीं किया था वरन हमने आप ही उसके प्रताप को देखा था उसने परमेश्वर पिता से आदर और महिमा पाई जब उस प्रताप मैं महिमा में से ये वानी आई ये मेरा प्रिय पुत्र है जिससे मैं प्रसन हूँ और जब हम उसके साथ पवित्र पहाल पर थे तो स्वर्ख से यही वानी आते सुना और हमारे पास जो भविश्य द्वक्ताओं का वचन है वो इस घटना से द्रड ठैरा और तुम ये अच्छा करते हो जो ये समझ कर उस पर ध्यान करते हो कि वो एक दिया है जो अंध्यारे स्थान में उस समय तक प्रकाश देता रहता है जब तक कि पौँ न भटे और भोर का तारा तुम्हारे हिर्दियों में न चमक उठे पर पहले ये जान लो कि पवित्र शास्तर की कोई भी भविश्य मानी किसी की अपनी ही विचारधारा के आधार पर पूर्ण नहीं होती क्योंकि कोई भी भविश्य मानी मनुष्य की इच्छा से कभी नहीं हुई पर भक्त जन पवित्र आत्मा के द्वारा उभारे जाकर परमेश्वर की ओर से बोलते थे क्योंकि यूज्य मानी कोई फी कि यूज्य मानी कि अपनी है।